नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel Dev Right Way Education में। मैं विकास कुमार फिर से हाजिर हूं आज एक नई वीडियो के साथ। जैसा कि आपने डिमांड की थी कि सर प्लस टू क्लास का कोर्स भी शुरू करवा दीजिए, ठीक है दोस्तों, तो आज प्लस टू क्लास के लिए ही एक बिल्कुल इजी और इंटरेस्टिंग चैप्टर लेके आया हूँ दोस्तों, ठीक है, जो कि बोर्ड एग्जाम से बहुत ही यूजफुल रहेगा, ठीक है। और अपने फ्रेंड्स के साथ इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना भाई, ताकि जो आपके साथ वाले बच्चे हैं वो भी पढ़ सकें, ठीक है दोस्तों। तो ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए अपना जो चैप्टर है वो शुरू करते हैं भाई। देखिए दोस्तों, जो हमारा चैप्टर रहेगा वो रहेगा दोस्तों चैप्टर नंबर थ्री, ठीक है दोस्तों, चैप्टर नंबर थ्री, जिसका नाम है algebra of matrices, algebra of matrices या फिर मैट्रिक्स भी बोल सकते हो। आई बात समझ में? तो देखिए दोस्तों, पहली बात तो ये है भाई, जो ये मैट्रिसेस है, ठीक है, ये एक प्लूरल वर्ड है भाई। क्या है ये? एक प्लूरल वर्ड। और किसका प्लूरल वर्ड है भाई? मैट्रिक्स का, मैट्रिक्स का। बात आई समझ में? तो कंफ्यूज मत होना कि मैट्रिसेस और मैट्रिक्स अलग अलग चीज़ हैं भाई, ये दोनों एक ही चीज़ हैं, कंफ्यूज मत होना। आई बात समझ में? तो देखिए दोस्तों, शुरू करते हैं अपना जो चैप्टर है वो। तो पहले बात आती है दोस्तों कि मैट्रिक्स क्या होगी, यानी कि अगर इसकी कोई डेफिनेशन पूछ ले कि इसकी डेफिनेशन क्या है, मैट्रिक्स को क्या बोलोगे भाई, ठीक है। तो बिल्कुल छोटी सी डेफिनेशन है और इम्पोर्टेंट भी है भाई। तो डेफिनेशन रहेगी दोस्तों इसकी कि ये एक प्रकार का अरेंजमेंट रहेगा भाई। क्या रहेगा? अरेंजमेंट। किसका भाई? या तो नंबर्स का होगा या फिर कोई फंक्शन का होगा। बात आई समझ में? या तो किसी नंबर का अरेंजमेंट होगा या फिर कोई फंक्शन का अरेंजमेंट। देखिए, it is an arrangement, it is an arrangement of numbers, of numbers and functions, and functions. आई बात समझ में कि जो हमारे पास जो मैट्रिक्स है उसकी डेफिनेशन क्या होगी? तो डेफिनेशन होगी दोस्तों, ये एक प्रकार का अरेंजमेंट होगा या तो किसी नंबर का या फिर कोई फंक्शन का। फंक्शन कुछ भी हो सकते हैं दोस्तों, जैसे कि आपने इलेवेंथ क्लास में देखा होगा कि पॉलिनोमियल फंक्शन देखा होगा कोई, है ना, जैसे वेरिएबल में एक्स और वाई में इस प्रकार से, या फिर कोई ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन देखा होगा जैसे f x equals to sine x भाई, कुछ इस प्रकार से, ठीक है। तो ये फंक्शंस का या फिर कोई नंबर्स का, जैसे नंबर कुछ भी हो सकते हैं सेवन एट, यानी कि कोई भी नंबर, बात आई समझ में, कैसा भी नंबर उनका अरेंजमेंट होगा, ठीक है। ये है मैट्रिक्स, बात आई समझ में। अब देखिए दोस्तों कैसे करेंगे इसको, ठीक है, थोड़ी सी बात और समझा देता हूँ आपको। देखिए, अगर मान लीजिए कि आपको मैंने कोई इन्फॉर्मेशन दी भाई, क्या दी? कोई इन्फॉर्मेशन, ठीक है। देखिए जैसे कि मैंने बोल दिया जैसे मैंने बोल दिया कि जो हमारे पास रमेश है, रमेश, उसके पास पांच तो बुक हैं और दो पेन हैं भी, ठीक है। Ramesh has five books and two pens, ठीक है दोस्तों। एक और बताता हूँ भाई, जैसे मान लिया कि मोहन है, Mohan has three books and eight pens. इसी प्रकार एक और ले लिया भाई, Mahendra has four books and three pens. कुछ इस प्रकार से आपको इन्फॉर्मेशन दी गई है दोस्तों, ठीक है, कि हमारे पास तीन बंदे हैं, रमेश जिसके पास पांच बुक हैं और दो पेन है भाई, मोहन जिसके पास तीन बुक हैं और आठ पेन है भाई, तीसरा महेंद्र जिसके पास चार बुक हैं और तीन पेन है, ठीक है। अब देखिए दोस्तों अरेंजमेंट क्या है। अगर मान लीजिए कि मैंने तो यहाँ पे तीन ही नाम लिए हैं, अगर बहुत से नाम आ जाएं कि इसमें और जोड़ दिया जाए कि दीपक भी होगा, देवेंद्र भी होगा, विकास भी होगा, कुछ भी हो, ठीक है ना, बहुत से मान लिए इसमें नाम ले लिए जाएं, ठीक है, तो उनको हमने शॉर्ट मेथड में लिखने के लिए एक मेथड आया दोस्तों जिसका नाम है टेबुलर मेथड। कौन सा मेथड आया? Tabular method. Tabular method ने क्या किया दोस्तों, हमारा काम इजी कर दिया भाई। क्या कर दिया? काम इजी कर दिया, यानी कि हमें अब इतनी चीज़ नहीं लिख के सिर्फ क्या है, एक टेबल बनानी होगी, ठीक है। टेबुलर में नाम आ रहा है टेबल, तो उसी प्रकार से एक थोड़ी टेबल बनानी है। जैसे बोल दिया कि यहाँ पे तो नेम लिख देंगे कि भाई क्या क्या नाम है, यहाँ पे लिख दिया कि बुक्स, कितनी बुक्स किसके पास है भाई, और यहाँ पे लिख दिया पेन्स कितने किसके पास है, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से टेबल बनाएंगे, वो होगा हमारे पास टेबुलर मेथड, ठीक है। जैसे चलो बोल दिया कि रमेश जो है, रमेश उसके पास बुक कितनी है भाई, फाइव बुक हैं, और पेन कितने हैं, टू, तो बुक्स फाइव और पेन टू। इसी प्रकार क्या है मोहन, क्या है मोहन, मोहन के पास कितने बुक्स हैं भाई, थ्री बुक्स और एट पेन्स। इसी प्रकार फिर कौन आया, महेंद्र, ठीक है, महेंद्र के पास कितनी बुक्स भाई, फोर बुक्स और थ्री पेन्स, ठीक है। अब ये जो हमारे पास टेबुलर मेथड है दोस्तों, इसमें देखिए कुछ इस प्रकार से हमने अरेंज किया है कि जो रमेश, मोहन और महेंद्र, इनके पास बुक्स, पेंसिल इस प्रकार हैं भाई, ठीक है। अब इसमें हमें थोड़ी सी और मॉडिफिकेशन चाहिए भाई, ठीक है। तो उस मॉडिफिकेशन को किसने हल किया भाई, मैट्रिक्स ने। किसने हल किया, मैट्रिक्स में भाई। हमने तो इसमें क्या कर दी, पूरी डिटेल बता दी ना, पूरी डिटेल बता दी भाई किसके पास कितनी चीज़ें हैं, ठीक है। लेकिन जो मैट्रिक्स है वो क्या करेगी, वो सिर्फ डाटा को उठाएगी। क्या करेगी, डाटा को उठाएगी, ना कि नाम है उनके, यानी कि जिन व्यक्ति के पास जो भी चीज़ें हैं उसको नहीं देखेगी भाई। आई बात समझ में? वो सिर्फ क्या देखेगी, कितना डाटा किसके पास है। देखिए तो दोस्तों मैट्रिक्स में कुछ इस प्रकार से लिखेंगे, जैसे बोल दिया, देखिए सिर्फ डाटा उठाएंगे भी मैट्रिक्स में, क्या करेंगे, डाटा उठाएंगे कुछ इस प्रकार से, ठीक है। फाइव बुक्स, फिर थ्री, फिर फोर, पेन कितने हैं भाई, टू, एट और थ्री। बात आई समझ में, ठीक है। तो इसका थोड़ा जो मॉडिफिकेशन है वो क्या है भाई, मैट्रिक्स मेथड। क्या है, मैट्रिक्स मेथड, ठीक है दोस्तों। तो ये जो चीज़ है आपके पास कि टेबुलर मेथड को भी और मॉडिफिकेशन मिल गया किससे, मैट्रिक्स मेथड से। अब मैट्रिक्स मेथड को दो तरीके से लिख सकते हो भी आप, या तो फिर ऐसे स्क्वायर ब्रैकेट में या फिर ऐसे करके भी कुछ इस प्रकार, ठीक है, five three four two eight three, ठीक है दोस्तों। या तो ये ब्रैकेट यूज़ करो या फिर ये, ठीक है। अब देखिए जो ज़्यादा पॉपुलर मेथड जो रहेगा मैट्रिक्स का वो ये रहेगा दोस्तों, ठीक है, यानी कि आपकी ट्वेल्थ क्लास तक ये मेथड बेस्ट रहता है भाई, ठीक है। जैसे ही आप ग्रेजुएशन लेवल पे जाओगे तो मैट्रिक्स आपको कुछ इस प्रकार से मिलेगी, ठीक है, उसमें ये मेथड यूज़ करने लगेंगे। तो आप कोई भी मेथड यूज़ कर सकते हो, गलत नहीं होगा। आई बात समझ में। अब देखिए, अब दोस्तों बात आती है कि मैट्रिक्स मेथड तो हमने ये पढ़ लिया, ऐसा है। अब इनके एलिमेंट्स के ऊपर बात आती है और इनका ऑर्डर क्या होगा उनके ऊपर बात आती है, ठीक है दोस्तों। अब देखिए एक चीज़ और बता देता हूँ आपको, जैसे अब ये जो चीज़ हमारे पास है, ठीक है, यानी कि एलिमेंट five three four two eight three, ये नंबर्स ही तो हैं, जैसा कि डेफिनेशन में बताया गया था कि क्या चीज़ होंगे, अरेंजमेंट होगा नंबर्स का, अरेंजमेंट होगा नंबर्स का। बात आई समझ में। आगे देखिए, ये जो हैं इनको क्या बोलेंगे दोस्तों, एलिमेंट्स बोलेंगे। क्या बोलेंगे, एलिमेंट्स। आई बात समझ में, क्या बोलेंगे, एलिमेंट्स। अब एक बात और देखिए, अब बात आते हैं इनके, यानी कि जो ये इस प्रकार से five two three eight four three, ठीक है, इनको क्या बोलेंगे। अगर दोस्तों आपने ये दो चीज़ तो देखी होगी, हॉरिजॉन्टल नाम सुना होगा और एक नाम सुना होगा वर्टिकल, है ना। जैसे कि आपने टू डी ज्योमेट्री जो है, ठीक है, उसमें आपने ग्राफ देखा होगा कुछ इस प्रकार से, ये एक्स एक्सिस और ये वाई एक्सिस, ठीक है। तो उसमें क्या था दोस्तों कि आप एक्स एक्सिस को एक नाम और देते थे जिसको बोलते थे हॉरिजॉन्टल एक्सिस। क्या बोलते थे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस, यही बोलते थे। और जो वाई एक्सिस थी उसको बोलते थे वर्टिकल एक्सिस। आई बात समझ में। तो दोस्तों ये जो हमारे पास कुछ इस प्रकार से होंगे, यानी कि हॉरिजॉन्टल में जो होंगे, यानी कि five two three eight four three, इनको बोलेंगे रो। क्या बोलेंगे, जो हॉरिजॉन्टल लाइन में होंगे उनको क्या बोलेंगे, रो बोलेंगे भी, ठीक है। आई बात समझ में। और जो वर्टिकल में होंगे, यानी कि कुछ इस प्रकार वाई एक्सिस के तरीके से, उसको क्या बोलेंगे दोस्तों, कॉलम बोलेंगे। क्या बोलेंगे, यानी जो वर्टिकल लाइन में मिलेंगे उसको बोलेंगे कॉलम।
क्या बोलेंगे? कॉलम। आई बात समझ में? ठीक है। तो दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो इसको लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना नए हो तो, और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो भाई। ठीक है, आगे देखिए, जैसे कि एलिमेंट्स आपको बता दिए, यानी कि जो इसके अंदर हैं वो सारे एलिमेंट। ठीक है, जो हमारे पास वर्टिकल होंगे वो रो होंगे। जैसे पहली रो कौन सी है? फाइव टू, तो इसको बोलेंगे दोस्तों आर वन, रो वन। इसको बोलेंगे are to, are to, इसको बोलेंगे दोस्तों आर थ्री। आई बात समझ में? कॉलम वर्टिकल वाले यानी कि कुछ इस प्रकार, तो इसको बोलेंगे सी वन, इसको बोलेंगे सी टू। आई बात समझ में? ठीक है, अब देखिए जैसे कि मैंने आपको बताया कि रो और कॉलम, रो और कॉलम, इसमें देखिए रो और कॉलम से बात आती है दोस्तों मैट्रिक्स के ऑर्डर की। किसकी बात आती है? मैट्रिक्स के ऑर्डर की। वो और देखिए अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स क्या होगा, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, ध्यान से देखना दोस्तों, ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स के लिए हमारे पास यूजफुल होंगे कुछ इस प्रकार से, number of rows, number of rows into number of columns, number of columns. बात आई समझ में? ठीक है, तो वो हमारे पास क्या होगा? ऑर्डर होगा। जैसे अब इसमें देखिए रो कितनी है दोस्तों, तीन है ना, R one, R two, R three, और कॉलम कितने हैं? सी वन और सी टू, यानी कि दो कॉलम है और तीन रो हैं। और ऑर्डर बताने के लिए क्या होगा, पहले नंबर ऑफ रोज फिर नंबर ऑफ कॉलम्स, यानी कि नंबर ऑफ रो तीन थे, तीन लिख दिया, into number of row columns two, तो ये इसका ऑर्डर होगा भाई। क्या होगा? ऑर्डर, यानी कि हम बोल सकते हैं कि ये मैट्रिक्स जो है वो हमारी थ्री बाई टू की। बात आई समझ में? ठीक है, अगर मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर बिल्कुल नीचे लिखेंगे भाई उसके। आई बात समझ में? ठीक है, आगे देखिए, अगर आप पूछ लिया जाए इसको दोस्तों थ्री इंटू टू बोलोगे या थ्री बाई टू बोलोगे, ठीक है, ऐसे नहीं बोल सकते कि तीन को दो से मल्टीप्लाई करके सिक्स, इसका ऑर्डर सिक्स है, ऐसे बिल्कुल नहीं बोल सकते। ठीक है, बिल्कुल गलत होगा ये। अब देखिए जैसे कि आपको पूछ लिया जाए, यहीं से एक क्वेश्चन बन सकता है, ऑप्शन टाइप क्वेश्चन बन सकता है। जैसे आपको गिवन हो भाई ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स आपको दे रखा हो, क्या दे रखा हो? ऑर्डर ऑफ मैट्रिक्स, और आपसे पूछ लिया जाए कि उसके एलिमेंट्स क्या होंगे, उसके एलिमेंट्स क्या होंगे। तो देखिए दोस्तों important question, if order of matrix is given, यानी कि ऑर्डर क्या है हमारे पास, गिवन है भाई, ठीक है, तो उसके एलिमेंट्स क्या होंगे, ठीक है, यानी कि उस आपको पूछ लिया जाएगा कि नंबर ऑफ एलिमेंट्स, उसमें एलिमेंट कितने हैं भाई, ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया। तो आपको कुछ नहीं करना, एक छोटा सा काम करना है, इनकी मल्टीप्लाई कर दो, वही उनके एलिमेंट होंगे। ठीक है, थ्री इंटू टू सिक्स, तो उसके एलिमेंट कितने बनेंगे, सिक्स बनेंगे। आई बात समझ में, गिन सकते हो one two three four five six. ठीक है, तो एलिमेंट्स निकालने का रूल आपको पता चल गया। अगर ऑर्डर दे रखा हो तो आपको क्या करना है, ऑर्डर जो है रो और कॉलम को सिर्फ मल्टीप्लाई करना है। क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है। बात आई समझ में? ठीक है दोस्तों, आगे देखिए, अब बात करते हैं दोस्तों की जो हमारे पास मैट्रिक्स है उसकी नोटेशन किस प्रकार से होगी। ठीक है, आज जो भी है फुल बेसिक कॉन्सेप्ट बताया जाएगा आपको, पूरा बेसिक कॉन्सेप्ट, तो ध्यान से देखते रहिए वीडियो को, बीच में स्किप मत करना भी वीडियो। ठीक है, देखिए अब बात आती है दोस्तों नोटेशन की, notation of matrix, notation of matrix यानी कि मैट्रिक्स को किस प्रकार से रिप्रेजेंट करेंगे भाई। देखिए जैसा कि पहली बात तो ये है दोस्तों, अगर मैट्रिक्स को रिप्रेजेंट करना है यानी कि उसके एलिमेंट्स को कुछ इस प्रकार बताएंगे, इस प्रकार ए आई जे, ठीक है, जहाँ पर आई क्या होगा रो और जे क्या होगा कॉलम, उनके एलिमेंट। बात आई समझ में? या फिर आप इसको ऐसे भी दर्शा सकते हो ए आई जे, ठीक है, या फिर इसको ऐसे भी दर्शा सकते हो, यानी कि रिप्रेजेंटेशन क्या होगी इनकी, कुछ इस प्रकार से। आई बात समझ में? लेकिन जो पॉपुलर मेथड है वो हमारा ये रहेगा। ठीक है, आप तीन तरीके से रिप्रेजेंट कर सकते हो इनको, लेकिन जो पॉपुलर मेथड है वो ये है। आई बात समझ में? अब देखिए, अगर कोई भी मैट्रिक्स है उसके एलिमेंट्स यानी कि जो रिप्रेजेंटेशन है वो ये होगी, और जो मैट्रिक्स का नाम होगा वो हमेशा कैपिटल लेटर सिंगल लेटर होगा। ठीक है, जैसे कि मैंने एक मैट्रिक्स लिख दी, ए आपके पास कोई मैट्रिक्स है, ठीक है, सिंगल कैपिटल लेटर बोल दिया कि ये आपके पास मैट्रिक्स है टू थ्री फोर फाइव। ठीक है, अब देखिए ए आई जे क्या होंगे इनके एलिमेंट्स। ठीक है, अब जैसे मैंने बोल दिया कि आप अभी अभी बताया था कि ऑर्डर कैसे निकालोगे, ठीक है, पहले नंबर ऑफ रोज फिर नंबर ऑफ कॉलम्स, तो आप इसमें देखिए नंबर ऑफ रो कितनी है भाई, दो है ना, आर वन और are to, दो ही रो हैं। कॉलम कितने हैं, दो, सी वन सी टू, यानी कि आप बता सकते हो इसका ऑर्डर क्या होगा, टू बाई टू, क्या होगा, टू बाई टू। ठीक है, क्वेश्चन बताया था एक पीछे, अगर इसके एलिमेंट्स पूछ लिए जाएं, दिखाई दे रहे हैं चार, ऑर्डर से भी देख सकते हो, two into two four, elements कितने हुए, फोर ही हुए ना। अब देखिए अब ये बात है दोस्तों कि अगर आपको ये बोल दिया जाए यानी कि ए आई जे, अब इनके एलिमेंट्स के नाम पर बात आएगी, ठीक है। ये एलिमेंट कौन सा है, ये एलिमेंट कौन सा है, ये एलिमेंट कौन सा है और ये कौन सा, ठीक है। तो उसके लिए हम इसका यूज़ करेंगे, ठीक है। आई आपको बताया गया था रो के लिए, जे आपको बताया गया था कॉलम के लिए। जैसे कि आपसे कोई पूछ ले कि इस जो मैट्रिक्स में अगर टू जो एलिमेंट है, क्या है, टू एलिमेंट, वो कौन सा एलिमेंट है दोस्तों, कौन सा एलिमेंट है। तो देखिए टू है, कौन सी रो में आ रहा है अभी, पहली रो में, और टू कॉलम में किसमें, पहले कॉलम में। यानी कि हम क्या बोलेंगे, ये जो दो है इसकी जो जगह होगी वो कौन सी होगी, ए वन वन। कौन सी होगी, ए वन वन। यानी वन का मतलब पहली रो और इस वन का मतलब पहला कॉलम। तो दो हमारे पास क्या है, पहली रो का पहला एलिमेंट। बात आज समझ में आई, पहली रो का पहला एलिमेंट। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि तीन क्या होगा, तीन कौन सा एलिमेंट है, तो देखिए तीन कौन सी रो में भाई, पहली रो में, कॉलम में कौन सा, सेकंड। बात आई समझ में। देखिए ध्यान से, पहली रो सेकंड कॉलम, इसमें यही तो बता रखा है आई पहले किसके लिए यूज होगा, रो के लिए, और जो जे किसके लिए होगा, कॉलम के लिए। तो जो थ्री एलिमेंट हमारा वो क्या होगा, ए वन टू, पहली रो का दूसरा एलिमेंट, पहली रो का दूसरा एलिमेंट। बात आई समझ में। अब देखिए जैसे फोर पे चलते हैं भाई, कि जो फोर है वो कौन सा एलिमेंट होगा, तो देखिए रो कौन सी है भाई फोर के लिए, टू, कॉलम कौन सा, वन, तो मैं क्या बोल सकता हूँ, ए टू वन, दूसरी रो का पहला एलिमेंट। बात समझ में आई दोस्तों, दूसरी रो का पहला एलिमेंट। इसी प्रकार अगर पूछ लिया जाए कि पाँच कौन सा एलिमेंट है, तो क्या बताओगे, दूसरी रो का दूसरा एलिमेंट, यानी कि ए टू टू, ठीक है। अब ये भी समझ गए होगे आप कि इस चीज़ को हमने क्यों लिखी थी इस प्रकार, ठीक है, ताकि इस चीज़ को सिंपल ऐसे रिप्रेजेंट कर सकें, ठीक है दोस्तों। अब देखिए ये नेम ऑफ एलिमेंट्स हैं भाई, क्या है, name of elements, name of elements, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों टाइप्स ऑफ मैट्रिक्स की, ठीक है। यहाँ तक अगर कोई भी आपको दिक्कत हो तो वीडियो या तो फिर दोबारा देख लीजिएगा या फिर कमेंट सेक्शन में कुछ भी पूछ लेना भाई, ठीक है। आगे देखिए, आगे बात आती है दोस्तों हमारी types of matrix, types of matrix.
अब मैट्रिक्स की अलग अलग टाइप होंगे भाई, ठीक है। देखिए पहली जो टाइप है वो टाइप होगी दोस्तों स्क्वायर मैट्रिक्स, ठीक है, या फिर पहले चलो रो मैट्रिक्स ले लो। रो मैट्रिक्स, रो आपको बताया था कि जो हॉरिजॉन्टल जो लाइन में होंगी वो सारी क्या है, रो है, ठीक है। तो पहली बात आती है रो मैट्रिक्स के ऊपर। तो रो मैट्रिक्स क्या होगी? रो मैट्रिक्स वो मैट्रिक्स होगी जिसमें सिर्फ एक सिंगल रो हो। क्या हो? सिंगल रो, ठीक है। A matrix, a matrix having one row या फिर single row, having one row, ठीक है, उसको क्या बोलेंगे? रो मैट्रिक्स। जैसे देखिए वन टू, ठीक है, एक एग्जांपल और, जैसे बोल दिया वन थ्री सेवन, एक और ले लिया एक्स वाई जेड डब्लू, ठीक है दोस्तों। क्या बात बताई, जो रो मैट्रिक्स है किसको बोलेंगे? जिसमें सिर्फ एक रो हो, जिसमें सिर्फ एक रो हो। देखिए अब देखिए दोस्तों, इसमें सिर्फ एक ही तो रो है, एक ही रो है ना, तो इसको क्या बोलेंगे? वन रो में, यानी कि रो मैट्रिक्स, इसको भी रो मैट्रिक्स, इसको भी रो मैट्रिक्स। लेकिन अगर आपसे पूछ लिया जाए कि इनके ऑर्डर क्या होंगे, इनके ऑर्डर क्या होंगे, तो वो देखिए एक रो लेकिन कॉलम कितने हैं, एक दो, ये सी वन ये सी टू, और रो कितनी है, एक ही है, आर वन। तो इसका ऑर्डर बताने के लिए आप क्या करोगे, ऑर्डर क्या होगा दोस्तों, एक रो दो कॉलम, यानी कि वन बाई टू, ठीक है, one by two, one into two, ये क्या होगा इसका ऑर्डर। इसी प्रकार इसका ऑर्डर बताओगे, रो तो एक है लेकिन कॉलम कितने, वन टू थ्री, तो इसका क्या बताओगे, वन इंटू थ्री। बात आई समझ में। इसी प्रकार इसका क्या बताओगे, रो एक कॉलम वन टू थ्री फोर, तो क्या बताओगे, वन फोर। बात आई समझ में। तो ये हमारे पास क्या है, रो मैट्रिक्स, एग्जाम्पल से भी आपको समझा दिया गया है, ठीक है। अगले जो टाइप की बात है वो देखिए कॉलम मैट्रिक्स भी क्या होगी, कॉलम मैट्रिक्स। आगे बात आती है कॉलम मैट्रिक्स, जो दूसरा टाइप हमारे पास कॉलम मैट्रिक्स। देखिए कॉलम मैट्रिक्स उसी प्रकार जिस प्रकार से रो मैट्रिक्स बताई थी, इसमें क्या होगा, सिर्फ अब की बार एक कॉलम आ जाएगा, है ना। Matrix having only one column, matrix having only one column, वो क्या हो गया हमारे पास, कॉलम मैट्रिक्स। आई बात समझ में। देखिए जैसे मैंने बोल दिया कि जो आपके पास जो मैट्रिक्स है वो इस प्रकार से है, वन टू, One three seven X Y Z W, X Y Z W, ठीक है, कुछ इस प्रकार से। अब देखिए क्या हुआ था, कॉलम मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ क्या होना चाहिए, ओनली वन कॉलम, है ना। तो कॉलम तो एक ही है, लेकिन अब की बार रो कितनी होगी, आर वन are to, पहली रो दूसरी रो, कॉलम सिर्फ वन, सी वन, है ना। ऑर्डर बताने के लिए क्या ऑर्डर बताया था, नंबर ऑफ रो इनटू में नंबर ऑफ कॉलम, यही बताया था, ठीक है। नंबर ऑफ रो को डिनोट करेंगे दोस्तों एम से और नंबर ऑफ कॉलम को डिनोट करेंगे एन से, ठीक है, यानी कि एम बाई एन। तो इसमें देखिए नंबर ऑफ रो कितनी है, दो है ना, और कॉलम कितना भाई, एक, तो two by one, two into one, ठीक है, ये इसका ऑर्डर होगा। इसी प्रकार इसमें कॉलम एक लेकिन रो एक दो तीन, रो कितनी है तीन, तो इसको क्या बोलेंगे थ्री वन, है ना, क्योंकि पहले नंबर ऑफ रो लिए जाएंगे बाद में नंबर ऑफ कॉलम। तो रो कितनी थे, तीन थे, तीन लिख दिया, कॉलम कितना एक लिख दिया। आगे देखिए इसी प्रकार इसमें कॉलम तो एक है लेकिन रो कितनी है चार, एक दो तीन चार, तो इसका ऑर्डर क्या होगा four one, four by one. बात आई समझ में। तो ये थी दोस्तों कॉलम मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ एक ही कॉलम हो और रो मैट्रिक्स जिसमें सिर्फ एक ही रो हो, ठीक है। आगे देखिए अगली बात आती है दोस्तों स्क्वायर मैट्रिक्स की। अगली बात आती है स्क्वायर मैट्रिक्स। जो हमारा तीसरा टाइप है वो है स्क्वायर मैट्रिक्स। देखिए जैसा कि नाम से पता चल रहा है भाई स्क्वायर मैट्रिक्स है ना, यानी कि नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम दोनों बराबर होंगे भाई, number of row number of column दोनों बराबर होंगे। देखिए यानी कि इसमें क्या लिखेंगे, number of rows, number of rows equal to number of columns, ठीक है। तो वो हमारे पास क्या होगी, स्क्वायर मैट्रिक्स, यानी कि m इक्वल्स टू एन। आई बात समझ में, ठीक है। जैसे कि देखिए, जैसे मैंने एक, एक मैट्रिक्स ले ली, ये टू थ्री फोर सिक्स, ठीक है, ये मैट्रिक्स सभी को पता है, रो हॉरिजॉन्टल वाली, यानी कि कितनी रो है इसमें, आर वन are to, दो रो है ना, कॉलम कितने, सी वन और सी टू, दो कॉलम है, ठीक है। हमारी कंडीशन सेटिस्फाई है, number of row equal to number of column, यानी कि इसका ऑर्डर टू बाई टू, तो हम क्या बोल सकते हैं, ये स्क्वायर मैट्रिक्स। इसी प्रकार थ्री बाई थ्री के ले लीजिए, जैसे कि एक मैट्रिक्स बोल दिया मैंने ये one three seven eight seven six eight six seven या फिर फोर नाइन टू, ठीक है, number of row three, one row second third, ठीक है, कॉलम फर्स्ट सेकंड थर्ड। तो क्या बोलोगे, थ्री बाई थ्री की मैट्रिक्स है और स्क्वायर मैट्रिक्स है भाई, क्योंकि कंडीशन सेटिस्फाई है कि number of row equal to number of column. आई बात समझ में? आगे देखिए, अगला टाइप आता है भाई रेक्टेंगुलर मैट्रिक्स। कौन सा? Rectangular matrix. Rectangular matrix कौन सी होगी दोस्तों? जैसा कि नाम से पता चल रहा है, अगर रेक्टेंगल बनाएंगे तो या तो नंबर ऑफ रो और नंबर ऑफ कॉलम में से एक बड़ा होगा, ठीक है, चाहे तो वो कॉलम बड़ा हो या फिर रो बड़ा हो। जैसे देखिए, यानी कि इसमें आप बोल सकते हो कि number of row not equals to number of column. क्या बोलोगे? Number of row not equals to number of column. जैसे एक एग्जाम्पल ले लिया, three seven five four two four. आई बात समझ में? देखिए रो कितनी है दोस्तों, एक दो तीन, यानी कि आर वन are to और आर थ्री, तीन रो है। कॉलम कितना, एक और दो, दो ही कॉलम है ना, सी वन और सी टू। तो इसका ऑर्डर क्या बताओगे, number of row into number of column, ठीक है। जैसा कि दिखाई दे रहा है कि रो तीन बराबर नहीं है दो के। आई बात समझ में? आगे देखिए, फिर टाइप आती है हमारे पास डायगोनल मैट्रिक्स। कौन सी भाई? Diagonal matrix. ध्यान बनाए रखिए दोस्तों, बहुत अच्छी अच्छी बातें बताई जाएंगी आगे। देखिए अगला जो टाइप हमारे पास वो है diagonal matrix. Diagonal matrix, diagonal matrix का मतलब है दोस्तों, डायगोनल मैट्रिक्स हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स होगी। डायगोनल मैट्रिक्स हमेशा स्क्वायर मैट्रिक्स होगी। बस कंडीशन ये होगी डायगोनल एलिमेंट्स नॉन जीरो हो, डायगोनल एलिमेंट्स नॉन जीरो, बाकी के जीरो। जैसे कि देखिए मैंने बोल दिया फाइव सेवन फोर, ठीक है, स्क्वायर मैट्रिक्स बना रहे हैं पहले, three four nine two one zero, two one three ले लीजिए ये, तो ये स्क्वायर मैट्रिक्स है ना, ठीक है। अगर डायगोनल मैट्रिक्स की बात हो रही है सिर्फ इन एलिमेंट्स को छोड़ के, डायगोनल एलिमेंट्स यानी कि सिर्फ ये एलिमेंट छोड़ के सारे एलिमेंट क्या हों, जीरो, यानी कि अब ये सारे एलिमेंट जीरो होने चाहिए, तो वो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स होगी, डायगोनल। बात आई समझ में? ठीक है, डायगोनल मैट्रिक्स किसको बोलेंगे, यानी कि all non diagonal elements will be zero, all non diagonal elements will be zero. यहाँ पे लिख लेता हूँ, all non diagonal elements, elements will be zero.
ठीक है, आई बात समझ में? और पता भी आपको ये मैट्रिक्स थ्री बाई थ्री की स्क्वायर मैट्रिक्स है, तो जो भी स्क्वायर मैट्रिक्स होगी उसको डायगोनल मैट्रिक्स बनने के लिए उसके नॉन डायगोनल एलिमेंट्स क्या होने चाहिए, जीरो। बात आई समझ में? अगला टाइप देखिए दोस्तों, अगला टाइप है स्केलर मैट्रिक्स। कौन सा भाई? Scalar matrix. देखिए स्केलर मैट्रिक्स क्या होगी दोस्तों? स्केलर मैट्रिक्स यानी कि जो डायगोनल मैट्रिक्स थी हमारे पास उसके जितने भी डायगोनल एलिमेंट हैं वो सेम होने चाहिए। क्या होने चाहिए? सेम। ठीक है, यानी कि diagonal elements will be same, diagonal elements will be same. वो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स होगी दोस्तों? Scalar matrix. कौन सी? Scalar matrix. देखिए जैसे कि ये है हमारे पास, तो मैट्रिक्स ले ली हमने यही मैट्रिक्स, ठीक है, five zero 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 five zero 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 five, ठीक है, क्योंकि कंडीशन क्या थी, diagonal elements will be same, और डायगोनल एलिमेंट सेम ही तो हैं, तो वो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स होगी? Scalar matrix. कौन सी मैट्रिक्स? Scalar matrix. और ऑर्डर आपको पता ही है थ्री बाई थ्री। आई बात समझ में? ठीक है, आगे देखिए अगला जो टाइप हमारे पास वो क्या होगा। अगला टाइप देखिए, अगला टाइप है दोस्तों यूनिट मैट्रिक्स। यूनिट मैट्रिक्स या फिर आइडेंटिटी मैट्रिक्स, ठीक है, बात एक ही है, पता भी होगा यूनिट का मतलब वन, आइडेंटिटी का मतलब भी वन, ठीक है, यानी कि जिसके डायगोनल एलिमेंट्स क्या हों, वन हो, डायगोनल एलिमेंट्स क्या हो, वन, तो वो हमारे पास कौन सी मैट्रिक्स होगी, यूनिट मैट्रिक्स। देखिए जैसे बोल दिया कि ये ए कोई मैट्रिक्स है वन जीरो जीरो वन, है ना, डायगोनल एलिमेंट्स कितने हैं, वन ही तो है। आगे देखिए अगर थ्री बाई थ्री की चाहिए तो one zero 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 one zero और जीरो जीरो वन, ठीक है, डायगोनल एलिमेंट्स वन, ये टू बाई टू की थी और ये थ्री बाई थ्री, ये होगी यूनिट मैट्रिक्स। ये कौन सी होगी, यूनिट मैट्रिक्स। आई बात समझ में? तो दोस्तों ये जो आज हमने टाइप किए हैं, ठीक है, ये यूज़फुल होंगे आपको अगली एक्सरसाइज यानी कि जो पहली एक्सरसाइज करोगे उसके लिए, ठीक है दोस्तों। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि फुल कोर्स मैथ आपको यहाँ पे करवाया जाएगा। Thanks for watching.